नमस्कार दोस्तों, Nursing Planet के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। रक्षाबंधन के पावन पर्व की आप सभी को जो है वो हार्दिक शुभकामनाएँ। वीडियो के अंदर जो है वो अपन फास्टेस्ट क्वेश्चन करेंगे, MCQ क्वेश्चन। कम से कम टाइम के अंदर जितने ज़्यादा से ज़्यादा MCQ क्वेश्चन हो पाएँगे उनके बारे में जो अपन पूरा का पूरा डिस्कशन करेंगे। तो क्या कुछ रहेगा, जनरली जो अपन ने क्वेश्चन की शुरुआत की है पी आर यादव से, पी आर यादव के जितने भी क्वेश्चन हैं उनके बारे में जो अपन पूरा का पूरा डिस्कशन करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। फर्स्ट वन क्वेश्चन है body system, body system that are control, body system that are control and coordinate all body activities, कि वो बॉडी का कौन सा सिस्टम है जो कि बॉडी की सारी एक्टिविटीज़ को कोऑर्डिनेट करता है। तो कोऑर्डिनेशन का जो है वो काम करता है अपना नर्वस सिस्टम। तो ऑप्शन है इसके अंदर एंडोक्राइन, ठीक है। एंडोक्राइन जो है वो बॉडी के अंदर जो हार्मोनल चीज़ें को जो है वो देखता है, हार्मोनल चेंजेस के लिए जो है वो रेस्पॉन्सिबल होता है और हार्मोन के थ्रू जो भी एक्टिविटीज़ होती है वो एंडोक्राइन सिस्टम करता है। मस्कुलोस्केलेटल जो आपकी मसल्स एंड बोन की मूवमेंट के लिए नर्वस सिस्टम जो है वो आपका जो है वो कहलाता है, ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड से मिलकर के बना होता है। और यही जो है वो आपकी बॉडी के अंदर पूरी की पूरी जितनी भी मूवमेंट्स होती है उन सारी की सारी मूवमेंट्स वगैरह को जो है वो कंट्रोल करने का काम जो है पूरा का पूरा नर्वस सिस्टम के द्वारा जो किया जाता है। और रिप्रोडक्टिव सिस्टम का मतलब होता है रिप्रोडक्शन करना। तो रिप्रोडक्शन के अंदर जो है वो male fem and female reproductive organ या रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में जो अपन डिस्कशन करते हैं। तो इसका जो सही आंसर जो आपका हो जाएगा नर्वस सिस्टम की जो है वो कंट्रोल कौन करता है, तो नर्वस सिस्टम करता है। सेकंड वन बात करें अपन कि supportive cell of, supportive cell of nervous system, कि नर्वस सिस्टम की जो है वो सपोर्टिव सेल कौन सी होती है। यानी कि देखिएगा नर्वस सिस्टम जो है वो दो चीज़ों से मिलकर के बना होता है। एक तो जो होते हैं उनके अंदर जो होते हैं वो होते हैं आपके neuron, first one is the neuron, और दूसरा जो होता है वो होता है neuron supporting cell, neuron supporting cell. अब ये जो न्यूरॉन सपोर्टिंग सेल होती है यही जो है वो अपने नर्वस सिस्टम को और स्मूथली काम करवाने के लिए जो है वो हेल्पफुल होती है और खूब सारे जो फंक्शन इनके द्वारा जो है वो किए जाते हैं। इवन अपन बात करें तो इनको जो सपोर्टिंग सिस्टम को अपन जो प्रोटेक्टिव सिस्टम भी बोल सकते हैं कि कहीं ना कहीं ये जो है वो नर्वस सिस्टम के प्रोटेक्शन के रूप में भी जो है वो काम करता है। तो बात करेंगे कि क्या क्या ऑप्शन है। तो first one is the T cell. तो B cell, B lymphocyte and T lymphocyte के बारे में आपने जो वो पढ़ा होगा, तो उससे रिलेटेड है टी सेल। तो एक प्रकार से जो टी सेल भी जो आपकी बॉडी के अंदर जो है वो इम्यून डिफेंस मैकेनिज्म का काम जो है वो करती है, तो सपोर्टिव है इम्यून सिस्टम के अंदर, लेकिन ये जो नर्वस सिस्टम को सपोर्ट नहीं करती है। सेकंड वन बात करें स्टेम सेल, स्टेम सेल वो होती है जहाँ से कि जो है वो ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट वन बात करें ग्लियल सेल एंड एस्ट्रोसाइट। अब देखिएगा दो ऑप्शन के अंदर जो इसके अंदर कंफ्यूजन आपको किया गया है, एक ग्लियल सेल और एक एस्ट्रोसाइट। तो astrocyte is also a supportive cell, Astrocyte is also a supportive cell, ये भी एक सपोर्टिव सेल होती है। लेकिन ग्लियल सेल जो होती है इन्हीं को जो है वो अपन एग्जैक्ट जो है वो क्या बोलते हैं, सपोर्टिंग सेल। अब जो ग्लियल सेल का ये एक टाइप होता है वो क्या होता है आपका एस्ट्रोसाइट्स। ग्लियल सेल के एक टाइप को अपन क्या बोलते हैं, एस्ट्रोसाइट जो है वो अपन बोलते हैं। बात करेंगे कि सपोर्टिंग सिस्टम क्या होता है, तो ग्लियल सेल्स जो है वो पाई जाती है और ग्लियल सेल्स ही जो है वो पूरा का पूरा जो है वो सपोर्टिंग सिस्टम प्रोवाइड करता है। बात करें कि सपोर्टिंग सेल कौन कौन सी होती है, तो ऑस में वर्ड आपको जो है वो यूज, यूज में लेना है और ऑस में वर्ड को आपको जो है वो याद रखना है। ओ का मतलब होता है ओलिगोडेंड्राइट्स, ओलिगोडेंड्राइट्स। एस का मतलब होता है Schwann cell, Schwann cell. M का मतलब होता है माइक्रोग्लिया। ए का मतलब होता है एस्ट्रोसाइट्स और ए का मतलब होता है एपेंडाइमल सेल, एपेंडाइमल सेल। तो ये जो पांच प्रकार की जो आपकी क्या होती है, ग्लियल सेल होती है और ये पांचों के पांचों जो आपके काम करती है कहाँ पे, सीएनएस पे, मेनली जो सीएनएस पे एंड पीएनएस पे। बात करें पीएनएस तो इसके अंदर ओनली स्वान सेल एक ऐसी सेल है जो कि किस पे काम करती है, पीएनएस पे काम करती है। बाकी जो चारों की चारों जो आपको दिख रही है ये सारी की सारी आपके किस पे काम करती है, सीएनएस पे। तो कई बार जो एक और क्वेश्चन बन सकता है कि which of the following is act on the PNS, कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पे कौन काम करता है, तो स्वान सेल जो सपोर्टिंग स्ट्रक्चर होती है वो पेरिफेरल पे काम करती है। इसी के अलावा जो स्वान से एस से ही एक चीज़ और याद रखनी है आपको, स्टार सेल। एस से ही अपने को क्या याद रखना है, स्टार सेल। तो एक तो स्वान सेल और स्वान सेल के साथ में जो है वो स्टार सेल होती है, ये दोनों जो है वो आपके पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है यानी कि पीएनएस के अंदर जो है वो काम करती है। इसके अलावा जो बाकी की जो बची है वो आपकी सारी की सारी जो किस पे काम करती है, सीएनएस पे काम करती है। बात करें अपन इनके थोड़ा सा क्या क्या काम है, तो फर्स्ट वन होता है आपका ओलिगोडेंड्राइट्स। तो ओलिगोहाइड्रोडेंड्राइट्स जो होते हैं ये क्या करते हैं कि माइलिन शीथ का फॉर्मेशन करते हैं सीएनएस में। इनका काम जो है वो क्या होता है, माइलिन शीथ फॉर्मेशन ओलिगोडेंड्राइट्स का, कि ये जो है वो माइलिन शीथ यानी कि न्यूरॉन के ऊपर एक कवरिंग होती है और उस कवरिंग को अपन माइलिन शीथ बोलते हैं। और माइलिन शीथ का फॉर्मेशन का काम जो किसके द्वारा किया जाता है, ओलिगोडेंड्राइट्स के द्वारा जो किया जाता है। लेकिन ओलिगोडेंड्राइट्स जो है वो माइलिन शीथ का फॉर्मेशन किस में करता है, तो अभी अपन ने बात की थी ये जो किसके अंदर होता है, सीएनएस में। तो ये खाली जो है वो किसके अंदर जो है वो माइलिन शीथ का फॉर्मेशन करेगा, सीएनएस में। तो बात करेंगे पीएनएस में कौन करेगा, तो पीएनएस के अंदर जो आपकी कौन करती है, स्वान सेल। पीएनएस के अंदर जो है वो कौन करेगी, स्वान सेल। अब क्वेश्चन, दो क्वेश्चन और आपके यहाँ से बनते हैं कि सीएनएस के अंदर माइलिन शीथ का फॉर्मेशन कौन करता है, तो ओलिगोडेंड्राइट्स। और बात करेंगे कि पीएनएस के अंदर जो है वो कौन करता है, तो वो करेगा आपका स्वान सेल। नेक्स्ट वन बात करेंगे माइक्रोग्लिया। थर्ड वन जो आपकी सपोर्टिंग सेल है उसको अपन जो है बोलते हैं माइक्रोग्लिया। माइक्रोग्लिया जो है वो डिफेंस मैकेनिज्म का काम करती है।
माइक्रोग्लिया जो है किसका काम करेगी? डिफेंस मैकेनिज्म का। बॉडी के अंदर जितने भी आपकी न्यूरॉन से रिलेटेड डिफेंस मैकेनिज्म है, nervous system के डिफेंस मैकेनिज्म है, तो उसका पूरा का पूरा जो प्राइमरी जिम्मा जो है वो, मैं वर्ड देखिएगा यूज ले रहा हूँ प्राइमरी जिम्मा, तो प्राइमरी जो है वो डिफेंस मैकेनिज्म जो होती है अपने nervous system की, वो कौन होती है? माइक्रोग्लिया, और यही जो है वो डिफेंस का काम करती है। नेक्स्ट हम बात करें अपन की आपकी होती है कौन सी? एस्ट्रोसाइट्स। तो एस्ट्रोसाइट जो है वो स्टार शेप की होती है। कई बार जो इनके शेप से रिलेटेड एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता है कि एस्ट्रोसाइट का शेप क्या होता है, तो एस्ट्रोसाइट जो होती है वो आपकी स्टार शेप की जो है वो एक ऑर्गन होती है या स्टार शेप की जो एक सेल होती है, और ये जो है वो आपकी ब्लड ब्रेन बैरियर क्वेश्चन बनता है यहाँ से भी, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ब्लड ब्रेन बैरियर आपके ब्रेन के अंदर जो है वो सारी चीज़ें नहीं पहुंच पाए, तो ब्लड ब्रेन बैरियर को जो है फॉर्मेशन का काम जो है किसके द्वारा किया जाता है? एस्ट्रोसाइट का। इसी के साथ साथ में ये जो है वो क्या करती है? डिफेंस मैकेनिज्म का काम भी अपना साथ में करती है। हालांकि ये जो प्रॉपर्ली जो है वो डिफेंस जो है वो नहीं कर पाती है, लेकिन जो डिफेंस मैकेनिज्म के लिए भी कहीं ना कहीं ये जो है वो काम करती है। तो एग्जैक्ट जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो किस कौन करेगा? माइक्रोग्लिया, और हेल्प कौन करेगा डिफेंस के अंदर? तो वो जो आपकी हो जाएगी एस्ट्रोसाइट, ठीक है। और नेक्स्ट वन आता है आपका एपेंडाइमल सेल। एपेंडाइमल सेल जो है वो बेसल गैंग्लिया की हेल्प करती है एक्स्ट्रा पिरामिडल ट्रैक वगैरह को जो है वो फॉर्मेशन के अंदर। तो ये जो है वो आपकी होती है ग्लियल सेल, जिनको अपन बोलते हैं supporting cell of the nervous system की, nervous system की जो है वो सपोर्टिंग सेल ये सारी की सारी होती है। तो अब जो आपका क्वेश्चन था कि सपोर्टिंग सेल क्या nervous system की, तो ग्लियल सेल जो आपकी क्या कहलाएगी? Supporting cell of the nervous system. बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट वन क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन आया मैक्रोफेज सेल इन सीएनएस, कि मैक्रोफेज सेल कौन है सीएनएस के अंदर। तो अभी जो अपने बात किया है कि मैक्रोफेज का काम जो कौन करती है? माइक्रोग्लिया। माइक्रोग्लिया जो है वो किसका काम करेगी? मैक्रोफेज का। अब अगर जो यहाँ पे लिखा हुआ आता कि प्राइमरी प्रिवेंशन, कि प्राइमरी प्रिवेंशन कौन करता है, तो प्राइमरी प्रिवेंशन जो कौन करती है? एस्ट्रोसाइट। यानी कि जो है जैसे ही अगर कोई बॉडी के अंदर फॉरेन पार्टिकल या फिर nervous system के अंदर फॉरेन पार्टिकल जाता है तो सबसे पहले जो जाती है वो कौन जाती है? एस्ट्रोसाइट। हालांकि ये उड़ता तीर लेती है, जो पूरा का पूरा ये डिफेंस मैकेनिज्म का काम कर नहीं पाती है, लेकिन सबसे पहले कि मैं करूंगी, ठीक है, सारे रुक जाओ मैं करूंगी। माइक्रोग्लिया बोलती है अरे भैया मेरा काम है तू रहने दे, नहीं तुम बैठो मैं करूंगी, जाएगी, लेकिन जो है वो ये सक्सेस नहीं हो पाएगी। तो प्राइमरी प्रिवेंशन का काम जो कौन करती है? एस्ट्रोसाइट करती है, लेकिन जो एग्जैक्ट मैक्रोफेज का जो है काम करेगी कौन करेगी? आपकी माइक्रोग्लिया, ठीक है। और बाकी जो न्यूरोग्लिया एंड ओलिगोडेंड्रोग्लिया, ये जो एक्स्ट्रा ऑप्शन है। तो सेकंड वन के अंदर जो सही आंसर जो इसका क्या हो जाएगा आपका? माइक्रोग्लिया। माइक्रोग्लिया जो क्या रहेगा आपका सही आंसर। नेक्स्ट वन अपन बात करते हैं in spinal cord, in spinal cord myelin sheath is formed by. Spinal cord तो बात करें कि अपन स्पाइनल कॉर्ड किसका है पार्ट, सेंट्रल nervous system का या पेरिफेरल nervous system का? आधे से ज़्यादा उसको क्या करता है कि सेंट्रल में अपन जो है वो खाली क्या कर लेते हैं, हेड को ले लेते हैं और बाकी जो है वो स्पाइनल कॉर्ड को जो क्या कर लेते हैं, पेरिफेरल में ले लेते हैं। ऐसा नहीं है। सेंट्रल nervous system की जब भी बात होगी तो इसके अंदर ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड दोनों चीज़ें जो आपकी क्या आएगी, साथ में आएगी। दोनों जो है वो सेंट्रल nervous system के पार्ट है। तो अभी अपने बात किया था कि सीएनएस के अंदर जो माइलिन शीथ का फॉर्मेशन कौन करता है, ओलिगोडेंड्रोसाइट्स। तो यहाँ पे जो कौन काम करेगा आपका, ओलिगोडेंड्रोसाइट जो है वो सही आंसर हो जाएगा कि स्पाइनल कॉर्ड के अंदर माइलिन शीथ के फॉर्मेशन का काम कौन करता है, तो वो आपका जो है वो करेगा ओलिगोडेंड्रोसाइट्स। यहाँ पे आता है कि पेरिफेरल nervous system में किसमें आ जाता, पेरिफेरल nervous system के अंदर कौन करता है, तो वहाँ पे जो आपका सही आंसर क्या हो जाता, स्वान सेल। अगर पेरिफेरल से रिलेटेड क्वेश्चन आता तो अपन जो इसको क्या सही कर देते, स्वान सेल। लेकिन यहाँ जो है वो स्पाइनल कॉर्ड पूछा और स्पाइनल कॉर्ड जो आपका सेंट्रल nervous system का हिस्सा है, इसके लिए जो सही आंसर आपका जो क्या हो जाएगा, ओलिगोडेंड्रोसाइट्स। क्लियर है। नेक्स्ट वन बढ़ते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट वन आता है the body system that collect, कि बॉडी का वो कौन सा सिस्टम है जो कि कलेक्ट करता है, प्रोसेस करता है and respond to information using electrical signal. कि भैया जो है वो कोई भी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करेगा, प्रोसेस करेगा और उस इंफॉर्मेशन के लिए जो है वो क्या करेगा, रेस्पॉन्ड करेगा। मान लीजिएगा कि ये जो है पेन मेरी तरफ आ रहा है, तो पहले जो है मैंने इंपल्स को कैरी किया, कलेक्ट किया कि भैया पेन आ रहा है, फिर जो है मैंने इसका क्या किया, प्रोसेस किया। अब प्रोसेस किया तो मेरे को पता चला कि पेन मेरी आंख में जा सकता है, तो मैंने इसके लिए जो क्या किया, रेस्पॉन्ड किया, और रेस्पॉन्ड किया क्या, मैंने आंख को क्या कर ली, बंद कर ली। तो ये जो है वो आपका क्या कहलाता है। अब ये जो काम हुआ है ये पूरा का पूरा जो हुआ है एनग्राम्स की सहायता से। ये पूरा का पूरा काम जो किसकी सहायता से हुआ है, एनग्राम्स की सहायता से। अब जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स होते हैं अपने ब्रेन के अंदर, उनको अपन जो बोलते हैं engrams. Electrical signal of neurons is called the engrams. ठीक है, स्टिमुलाई जनरली अपन बोलते हैं उनको नॉर्मल भाषा में, तो एनग्राम्स कहते हैं। तो ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो है वो कौन से सिस्टम में आता है, तो सिंपल सी बात है कि ये जो आपके कौन से सिस्टम का हिस्सा होगा, nervous system का। तो it is a part of nervous system की ये सारा का सारा काम जो है किसका, आपका nervous system का है। आ गया memory trace are present in the mind in form of, कि मेमोरी जो है वो माइंड के अंदर प्रेजेंट रहती है किसकी फॉर्म में, तो अभी अपन ने डिस्कस किया है किसकी फॉर्म के अंदर रहेगी आपकी एनग्राम्स। जो भी आपको चीज़ें याद रह रही है, अगर किसी का चेहरा आपको याद आ रहा है तो जैसे कि अपन करते हैं ना मोबाइल के अंदर जो है जेपीईजी फॉर्मेट में जो है वो फाइल सेव करते हैं, और लैपटॉप में अगर अपन बात करेंगे तो पीडीएफ के अंदर जो है वो या पीपीटी के अंदर जो है वो अपन फाइल सेव करते हैं, तो वैसे ही आपकी ब्रेन के अंदर जो सारे के सारे फोल्डर किस फॉर्म के अंदर सेव है, तो उन फोल्डर को अपन जो क्या बोलते हैं, एनग्राम्स। क्या बोलते हैं, एनग्राम्स जो है वो उनको बोला जाता है। ठीक है, बाकी पिक्चर, सिग्नल्स एंड डायग्राम्स। ठीक है, अगर आप नहीं पढ़ा है तो सिग्नल जो है आप आंसर इसका करके आ सकते थे। तो याद रखिएगा कि ब्रेन के अंदर जो भी फोल्डर है और वो फोल्डर सारे के सारे जो किससे भरे हुए हैं, एनग्राम से।
नेक्स्ट वन बात करें अपन central nervous system is consist of. Central nervous system जो किससे बना हुआ है, क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया था, दिल्ली के अंदर जो पूछा गया था, तो ऑफलाइन एग्जाम था तो आधे से ज़्यादा यही किया कि central nervous system is consist of, तो देखा ब्रेन और देखते ही जो क्या कर लिया, गोला भर लिया। जैसे ही ब्रेन का नाम देखा क्या कर लिया, गोला भर लिया कि अरे भैया इतना जो है वो सिंपल क्वेश्चन आया अपने को, तभी जो है वो पता चला कि अब हो गया है सत्यानाश, क्योंकि जो है वो नीचे एक ऑप्शन और था, नीचे एक ऑप्शन और क्या था, ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड। अभी मैंने बात की थी कि अपन जो स्पाइनल कॉर्ड को पेरिफेरल में समझ लेते हैं, लेकिन जो है वो स्पाइनल कॉर्ड जो आपका किसका पार्ट रहेगी, एक सेंट्रल nervous system का। ये किसका पार्ट रहेगा आपका, सेंट्रल nervous system का। तो याद रखिएगा central nervous system is consist of brain and spinal cord, दोनों चीजें जो है वो एक साथ के अंदर जो है वो चलेगी। बढ़ते हैं इसी रफ्तार से आगे। Depolarization in a nerve action potential is due to, कि डीपोलराइजेशन जो है वो होता है। तो डीपोलराइजेशन क्या होता है, तो उसके लिए जो है वो अपन कुछ एक चीजें पढ़ेंगे। First one is the RMP resting membrane potential, फिर जो होता है आपका डीपोलराइजेशन, और फिर होता है आपका रिपोलराइजेशन। तीन चीजें जो आपको जो याद रखनी है, आरएमपी, डीपोलराइजेशन और रिपोलराइजेशन। यहाँ पे बीच में एक और आप जो है वो डाल सकते हो AP, action potential, AP action potential. अब देखिएगा होता क्या है कि आपका जो न्यूरॉन होता है वो एकदम रेस्टिंग कंडीशन में होता है। न्यूरॉन जो किस कंडीशन में होता है, रेस्टिंग कंडीशन के अंदर जो है वो इस प्रकार से होता है। अंदर की तरफ जो भरा होता है पोटेशियम और बाहर की तरफ जो भरा होता है आपका सोडियम। अंदर की तरफ इंट्रासेलुलर सेल बॉडी में बात करें तो भरा होता है आपका पोटेशियम और बाहर की तरफ जो आपका भरा हुआ होता है क्या, सोडियम। तो ये जो आपकी होती है रेस्टिंग कंडीशन, और रेस्टिंग कंडीशन के अंदर इसके अंदर अगर मैं बात करूं करंट की तो minus seventy to ninety, minus ninety milli volt, minus seventy to minus ninety milli volt जो है वो इसके अंदर जो है वो करंट रहता है, और इसको अपन बोलते हैं रेस्टिंग कंडीशन, एकदम जो रेस्ट है। अब जैसे इसको कोई इंपल्स मिलता है तो इसके अंदर जो है वो चीज़ होती है उसको अपन बोलते हैं एक्शन पोटेंशियल। क्या बोलते हैं, एक्शन पोटेंशियल। अब एक्शन पोटेंशियल कब होता है, तो जब न्यूरॉन को किसी प्रकार का स्टिमुलाई या फिर इरिटेशन मिलता है, यानी कि जैसे कोई मूवमेंट हुई हो या फिर कोई वर्किंग एक्टिविटी हुई हो, तो आपका जो न्यूरॉन रेस्टिंग कंडीशन में था उस न्यूरॉन को जो क्या मिलेगा, स्टिमुलाई मिलेगा। अब जैसे ही स्टिमुलाई मिलेगा तो इसके अंदर एक प्रोसेस चालू हो जाएगी जिसको अपन बोलते हैं एक्शन पोटेंशियल। अब ये जो रेस्टिंग में था ये क्या होगा, चार्ज होगा, और चार्ज्ड न्यूरॉन को अपन क्या बोलते हैं, डीपोलराइज्ड। डीपोलराइज्ड न्यूरॉन किसको बोलते हैं अपन, चार्ज्ड न्यूरॉन को, कि जो वो न्यूरॉन जो कि चार्ज्ड है या फिर जिसमें जो पॉजिटिविटी चार्ज रहती है उसको अपन बोलते हैं डीपोलराइज न्यूरॉन। अब डीपोलराइज न्यूरॉन क्या होगा, तो देखिएगा कि एक्शन पोटेंशियल करके एक जो प्रोसेस होती है और उसी के अंदर जो क्या होगा, अब देखिएगा आपने बोला था कि सोडियम बाहर है, तो जैसे ही जो है वो एक्शन पोटेंशियल की कंडीशन शुरू होगी तो ये मिलीवोल्ट जो माइनस नाइन्टी था ये धीरे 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 कम होगा। अब इसको जाना है किसकी तरफ, प्लस की तरफ, तो धीरे धीरे ये कम होगा। अब जैसे जैसे कम होगा तो इसकी जो वेस्कुलरिटी है वो बढ़ेगी।
यहाँ पे जो परमिएबिलिटी जो होगी इसकी न्यूरॉन की सेल्स की, वो क्या होगी, धीरे धीरे बढ़ेगी। तो परमिएबिलिटी बढ़ेगी तो यहाँ पे जो चैनल है उनमें जो कुछ चैनल ओपन होंगे, और यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ओपन होती है वो होता है opening of the sodium channel, opening of the sodium channel. अब जैसे ही सोडियम चैनल ओपन होगा तो बाहर की तरफ जो सोडियम था और अंदर की तरफ क्या था आपका पोटेशियम, तो सोडियम बाहर से जो किधर की तरफ जो वो एंटर होगा, अंदर की तरफ। बाहर जो था आपका पोटेशियम वो किसके अंदर आएगा, न्यूरॉन के अंदर आएगा। जैसे जैसे न्यूरॉन के अंदर आएगा तो वैसे वैसे जो पॉजिटिविटी बढ़ती रहेगी, लगभग प्लस पैंतीस से प्लस पचास तक जो है वो पॉजिटिविटी जो है इसकी जाएगी। तो जितना ये पॉजिटिव होगा वही जो है वो क्या कहलाएगा आपका डीपोलराइज। अब एकदम चार्ज्ड न्यूरॉन हो गया, उसको जो अपन क्या बोलते हैं, डीपोलराइज्ड न्यूरॉन। अब ये जो इसके लिए जो एक्टिविटी, मेन एक्टिविटी क्या हुई है, हालांकि अपन ब्रीफली पढ़ेंगे तो और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, लेकिन अगर मेन एक्टिविटी की बात करें तो मेन एक्टिविटी हुई आपकी opening of the sodium channel. इसके अंदर जो किसकी ओपनिंग हुई है, सोडियम चैनल की। तो अब ये जो न्यूरॉन है आपका जो है वो क्या है, पूरा का पूरा डीपोलराइज्ड है। और याद रखिएगा कि ओनली डीपोलराइज्ड न्यूरॉन ही वो न्यूरॉन है जिसके अंदर से सिग्नल ट्रांसमिशन हो सकते हैं या फिर जो है वो न्यूरोनल ट्रांसफर जो है वो हो सकता है। क्वेश्चन आ रखा है ऑलरेडी कि वो कौन सी स्टेज है न्यूरॉन की या कौन सी कंडीशन है जिसके अंदर जो उसमें से जो सिग्नल पास आउट होता है, तो सिग्नल पास आउट होता है चार्ज न्यूरॉन से, और चार्ज न्यूरॉन जो है वो आपका क्या होता है, डीपोलराइज। अब जैसे इससे जो है पास आउट हो जाएगा तो ये वापस क्या होगा, डिस्चार्ज होगा। अब ऐसा थोड़ी एक चार्ज है, चार्ज होता है फिर आप जो है झटकते ही रहोगे पूरी, ठीक है, तो ऐसा नहीं होता है। जैसे ही सिग्नल पास आउट होगा तो वापस ये क्या हो जाता है, डिस्चार्ज। तो ये जो वापस डिस्चार्ज होता है इसको जो अपन क्या बोलते हैं, रिपोलराइजेशन। वापस डिस्चार्ज की जो एक्टिविटी होती है उसको अपन क्या बोलेंगे, रिपोलराइजेशन। तो देखिएगा खूब सारे क्वेश्चन आपके जो है वो यहाँ से क्लियर हो गए। तो डीपोलराइजेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल कौन क्या कौन था, तो opening of the sodium channel की, सोडियम चैनल की ओपनिंग की वजह से जो है वो डीपोलराइजेशन की कंडीशन आपको जो देखने को मिल रही थी। तो RMP, action potential, depolarization and repolarization, इस प्रकार से जो सारी की सारी चीज़ें आपकी हो गई। मान लीजिएगा कि एग्जाम्पल के लिए अपन लें कि एक मूवी के अंदर हीरो है, लड़ाई चल रही है, जो बहुत सारे गुंडे पड़ते हैं हीरो के ऊपर, हीरो जो एकदम घायल एकदम पड़ा है, खून खून ही खून निकल रहा है और एकदम से जो बेहोश पड़ा है, तभी उधर से हीरोइन की आवाज़ आती है, ओए तुमने मेरे से सच्चा प्यार किया तो उठ जा, खड़ा हो जा, ठीक है। तो फिर आप देखते हो कि साउथ इंडियन मूवी के अंदर तो पूरा दिखा देते हैं, वो पूरा का पूरा न्यूरॉन तक दिखा देते हैं कि ये जो है कान के अंदर आवाज़ गई, ये कोकलिया से होते हुए जो है वो ब्रेन के अंदर गई, जाकर के जो आपके पैराइटल, पैराइटल क्या जो आपका टेम्पोरल लोब है उसके अंदर गई, ऑडिटरी एरिया के अंदर गई और पूरा सेंसेशन जो है वो दिखा देते हैं। तो बस वही हीरो ऐसा सो रहा होता है, हीरोइन की जैसे ही आवाज़ मिलती है, ठीक है। तो हीरो जो सो रहा है वो आपका क्या है, रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल। हीरोइन की आवाज़ है वो क्या है, एक्शन पोटेंशियल। इरिटेशन हो रहा है, उसको स्टिमुलेशन मिल रहा है। अब जैसे ही उसको मिलता है तो वो एकदम क्या हो जाता है, चार्ज हो जाता है। आप देखते हो ना एकदम से जो पड़ा रहता है उधर जो है वो गुंडा जाकर के हीरोइन को काटने वाला होता है, तब तक जो अचानक से वो जो है वो खड़ा होता है, खड़ा होता है एकदम फुली चार्ज। देखते ना कि पूरे पत्ते वत्ते हिलते हैं, मिट्टी उठती है, तो वो पूरा का पूरा एकदम चार्ज। तो वो जो कंडीशन आपकी क्या कहलाती है, डीपोलराइज। देखिए नाम यहाँ पे उल्टा है कि डी, डी का मतलब हम जनरली कम समझते हैं, लेकिन डीपोलराइज का मतलब जो न्यूरॉन से रिलेटेड होगा या कोई भी बॉडी की सेल से रिलेटेड होगा तो वो आपकी हमेशा कैसी रहेगी, चार्ज्ड सेल। अब एकदम वो जो तैयार होकर के एकदम हट्टा कट्टा है और जत करके सारे जितने भी गुंडे उंडे आते हैं सबको मार देता है। अब जैसे ही मारता है तो पहुंचता है हीरोइन के पास, हीरोइन के पास जैसे ही पहुंचता है तो उसकी गोद के अंदर गिर जाता है और वहीं पे जो वो या तो एकदम इंजर्ड बताता है या कई बार मर जाता है। शोले मूवी में आपने देखा होगा कि मर गया था, ठीक है। तो वो वापस जो है वो रेस्टिंग कंडीशन में आता है, उसको अपन क्या बोलेंगे, रिपोलराइजेशन। तो यहाँ से जो खूब सारे क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो डीपोलराइजेशन के लिए जो है वो कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, opening of the sodium channel. Depolarization कौन करवाएगा, opening of the sodium channel, ठीक है। स्पीड आपको ज़्यादा लग रही होगी, लेकिन अपन इसी स्पीड के थ्रू जो है वो करेंगे ताकि आपका कम से कम टाइम के अंदर जो ज़्यादा से ज़्यादा जो अपन कवर अप कर पाए। एकदम बुलेट ट्रेन की स्पीड से अपन चलेंगे। Basic structural and functional unit of the nervous system पढ़ने की जरूरत नहीं है, शुरू से अपन पढ़ते आ रहे हैं। क्या गलत है आपका, न्यूरॉन। बस थोड़ा सा स्पेलिंग देख लीजिएगा, वहाँ पे ज़्यादा जो और कॉन्फिडेंट होकर के नेफ्रॉन को मत चाप दीजिएगा, लपेटे जाओगे, ठीक है, कि न्यूरॉन क्या और नेफ्रॉन क्या है, पता चले कि वहाँ एग्जाम के अंदर आपका न्यूरॉन लिखा हुआ नेफ्रॉन दिखता है, ठीक है। होता है ना कि इंसान प्यार में पागल हो जाता है तो फिर गधी भी परी दिखती है, तो वो वाली चीज़ें होती है कि ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो गए आप भी, ज़्यादा डीपोलराइज हो गए तो पता चले कि न्यूरॉन को नेफ्रॉन किया और गोरा गोला भर दिया कि हाँ भैया ये तो क्वेश्चन आ गया, ठीक है। तो अच्छे से पढ़ लीजिएगा, न्यूरॉन नेफ्रॉन दोनों वर्ड क्या है। नेफ्रॉन जो होती है वो किडनी की जो वो स्मॉलेस्ट स्ट्रक्चर होती है। बात करें साइटोप्लाज्म की तो साइटोप्लाज्म जो है फ्लूइड भरा होता है आपकी सेल के अंदर, फ्लूइड भरा होता है सेल के अंदर। प्रोटॉन न्यूट्रॉन जो होता है वो माइनर एलिमेंट होते हैं। नेक्स्ट हम बात करें specialised cell found throughout the nervous system that transmit signals using a electrochemical processes are, कि एक स्पेशल प्रकार की जो वो नर्व सेल पाई जाती है जो कि क्या करती है, ट्रांसमिट करती है इलेक्ट्रिकल सिग्नल को। तो वो कौन सी होती है, तो सिंपल सी बात है आपकी कौन सी होगी, न्यूरॉन। कौन होगा वो, न्यूरॉन होगा। अब देखिएगा इसमें दो न्यूरॉन के पार्ट भी दे दिया है, डेंड्राइट्स भी दे दिया और साथ ही साथ में एक्सॉन भी दे दिया, तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है कि भैया कौन सा है या क्या है, ठीक है। यहाँ पे जो आपको क्या करना है, न्यूरॉन करना है, पता चले कि और डीप में चले गए, अरे भैया जो है वो न्यूरॉन में भी मेन चीज़ जो है वो डेंड्राइट्स है, सेल बॉडी है, ठीक है, फंसना नहीं है, ठीक है। स्टोमा क्या होता है, तो सर्जिकल ओपनिंग या फिर कोई भी अपन एब्डोमेन के अंदर ओपनिंग क्रिएट करते हैं उसको अपन जो क्या बोलते हैं स्टोमा। कोलेस्टोमी वगैरह प्रोसीजर होते हैं, उनके अंदर अपन जो है वो अंदर की लूप को बाहर निकाल देते हैं और एक ओपनिंग क्रिएट करते हैं, वो ओपनिंग जो आपकी क्या कहलाती है, स्टोमा। तो सही आंसर इसका जो आपका क्या हो जाएगा, न्यूरॉन। बढ़ते हैं आगे की तरफ, ब्रांच्ड प्रोसेस ऑफ न्यूरॉन की, न्यूरॉन की जो ब्रांच्ड प्रोसेस क्या कहलाती है, तो भाई ये बात करते हैं किसके बारे में, स्ट्रक्चर ऑफ the neuron. बात करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ the neuron, तो स्ट्रक्चर जो न्यूरॉन की इस प्रकार से होती है, ये वाला जो हिस्सा होता है इस वाले हिस्से को अपन बोलते हैं डेंड्राइट्स। ये वाला हिस्सा क्या कहलाता है, डेंड्राइट्स। बीच में जो हिस्सा होता है ये होता है आपका सेल बॉडी, बीच का जो हिस्सा होता है वो क्या होता है आपका सेल बॉडी, और नीचे की तरफ जो होता है वो आपका क्या होता है, एक्सॉन। एक्सॉन के ऊपर जो है वो एक इस प्रकार से जो कवरिंग पाई जाती है और इसी कवरिंग को जो अपन बोलते हैं माइलिन शीथ। ये वाली कवरिंग आपकी क्या कहलाती है, माइलिन शीथ। अब माइलिन शीथ के बीच में आप देख रहे हो कि यहाँ पे जो है वो कुछ कुछ इस प्रकार से गड्ढे होते हैं, इन गड्ढों को अपन बोलते हैं node of Ranvier, node of रेनवियर। ये आपका जो क्या कहलाता है, नोड ऑफ रेनवियर। इधर जो टर्मिनल बटन्स वगैरह होते हैं सारे के सारे टर्मिनल बटन, टर्मिनल नॉब वगैरह जो है वो सारी की सारी जो है वो नीचे की तरफ होती है। तो इस प्रकार से जो आपका पूरा का पूरा बना होता है। अब एक्सॉन के ऊपर एक कवरिंग और पाई जाती है, इस कवरिंग को अपन बोलते हैं एक्सिलोमा। एक्सॉन के ऊपर एक कवरिंग होती है और कवरिंग को अपन क्या बोलते हैं, एक्सिलोमा। और पूरे न्यूरॉन के ऊपर जो एक कवरिंग होती है उसको अपन बोलते हैं न्यूरिलोमा। तो एक एक्सिलोमा और एक न्यूरिलोमा, दो चीज़ें आपकी और हो गई। सेल बॉडी के पास में जो सारे के सारे ऑर्गेनेल्स पाए जाते हैं एक्सेप्ट सेंट्रोमियर, केंद्रिका नहीं पाई जाती है, इसकी वजह से इसके अंदर जो है वो फर्दर डिवाइड नहीं होता है। तो कोई बात करे कि न्यूरॉन किस प्रकार का है, तो ए माइटोटिक न्यूरॉन जो आपके किस प्रकार की सेल है, ए माइटोटिक सेल है। इसके अंदर जो फर्दर डिवीजन कभी नहीं होगा, सेल डिवीजन इसके अंदर जो है वो नहीं होगा, कोशिका विभाजन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि सेंट्रीमियर जो है वो क्या है, सेंट्रीमियर अब्सेंट। सेंट्रीमियर इसके अंदर जो क्या रहेगी, अब्सेंट रहेगी, और सेंट्रीमियर अब्सेंट है तो किसी भी प्रकार का जो न्यूरोनल इसके अंदर जो है वो डिवीजन अपने को देखने को नहीं मिलता है। बात करें तो ये भी एक स्पेशल चीज़ होती है जिसको अपन बोलते हैं निजल्स ग्रेन्यूल्स। क्वेश्चन देखिए, जिन जिन से रिलेटेड क्वेश्चन बनता है वो वर्ड अपन लिख रहे हैं, उनको अपन बोलते हैं निजल ग्रेन्यूल्स। अब निजल ग्रेन्यूल्स का काम होता है एज ए राइबोसोम। आपकी नॉर्मल सेल के अंदर जो है वो प्रोटीन सिंथेसिस का काम जो कौन करता है, राइबोसोम करता है। थोड़ा बहुत जो है वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी करती है, रफ एंड स्मूथ, ठीक है। तो हालांकि जो है वो स्मूथ वाली तो नहीं करती है क्योंकि उसके ऊपर राइबोसोम प्रेजेंट नहीं होता है, तो rough endoplasmic reticulum and ribosome दोनों मिलकर के जो क्या करते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस का काम करते हैं जनरली सेल के अंदर। वो सेम टू सेम जो प्रोटीन सिंथेसिस का काम जो है वो करने का जो है वो यहाँ पे कौन करेगा आपका निजल्स ग्रेन्यूल्स। तो इस प्रकार से जो आपका पूरा का पूरा जो है वो न्यूरॉन की स्ट्रक्चर होगी। तो अब ये पूछ क्या रहा है कि ब्रांच प्रोसेस की खूब सारी ब्रांच के अंदर कौन सी प्रोसेस है, तो ये जो खूब सारी ब्रांचेज है ये जो आपकी क्या कहलाती है, डेंड्राइट्स। खूब सारी जो है वो क्या कहलाती है आपकी डेंड्राइट्स। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा, सी, डेंड्राइट्स। एक्सॉन क्या है, तो नीचे जो ये सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर दिख रही है अपने को न्यूरॉन की, ये जो आपका क्या कहलाता है, एक्सॉन। माइलिन शीथ क्या है, तो ऊपर की तरफ ये जो है वो एक्सॉन के ऊपर कवरिंग है जो कि सीएनएस के अंदर जो बना रही है ओलिगोडेंड्राइट्स, और पीएनएस के अंदर जो बना रही है स्वान सेल। तो ये जो आपका हो गया माइलिन शीथ की कवरिंग होती है, इंसुलेटर का काम करती है। Myelin sheath is work as a insulator. Question आ रखा है ऑलरेडी कि माइलिन शीथ का काम क्या है, तो इंसुलेटर है कि ये जो है वो चीज़ों को क्या करती है और जो स्पीड अप करती है, जो भी सिग्नल्स आ रहे हैं उन सिग्नल को क्या करना है, स्पीड अप। अपन ने देखा है कि nervous system जो कितना तेज़ी से काम करता है, तो जितना ज़्यादा तेज़ी से काम करेगा उतनी ज़्यादा जो है वो आपकी एक्टिव होगी क्या, माइलिन शीथ। तो myelin sheath is work as a insulator, ये चीज़ भी आपको जो वो याद रखने की है। नेक्स्ट वन बात करें सिनेप्स। तो सिनेप्स जो होता है, दो न्यूरॉन मिलते हैं तो दो, हालांकि दोनों न्यूरॉन आप, आपस में एग्जैक्ट में कभी नहीं मिलते हैं कि यहाँ से यह मिल गया, दोनों जहाँ मिलते हैं तो वहाँ ज्वाइनिंग में एक ज्वाइनिंग एरिया बनता है और उस ज्वाइनिंग एरिया को अपन जो क्या बोलते हैं, सिनेप्स। दो न्यूरॉन के ज्वाइनिंग एरिया को अपन जो क्या बोलते हैं, सिनेप्स बोलते हैं। तो ये हो गया आपका। नेक्स्ट हम बात करें कि point at which nerve impulse is transmitted from one neuron to another. एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में, तो अभी अपन ने डिस्कस किया, उसको अपन क्या बोलते हैं, सिनेप्स। क्या कहलाता है आपका? सिनेप्स। नोड ऑफ रेनवियर बात कर ली अपन ने, माइलिन शीथ की बात कर ली और ग्लिया की बात अपन ने कर ली है, तो ये आपका कहलाता है सिनेप्स। नेक्स्ट हम बात करें कि which of the following does not act as neurotransmitter, कि इनमें से कौन सा जो है वो आपका न्यूरोट्रांसमीटर नहीं है। तो न्यूरोट्रांसमीटर नहीं है तो देखिएगा cortisone, acetylcholine, epinephrine and norepinephrine, चार चीज़ें जो आपको सामने जो वो दी गई है। चार चीज़ों में अगर अपन बात करें तो देखिएगा कि तीन चीज़ें जो है वो आपकी काम आती है nervous system के अंदर, और कॉर्टिसोन जो है वो आपका क्या है, एक एड्रिनल हार्मोन है। एड्रिनल ग्लैंड का क्या है, एक हार्मोन है कॉर्टिसोन। अब बाकी जो बचे वो तीन क्या है, तो अपनी बॉडी के अंदर जो है वो एक सिस्टम होता है जिसको बोलते हैं ऑटोनॉमिक nervous system. दो प्रकार का ऑटोनॉमिक nervous system होता है, sympathetic nervous system and parasympathetic nervous system. Sympathetic nervous system and parasympathetic nervous system. तो सिंपैथेटिक nervous system के अंदर जो है वो दो ट्रांसमीटर मेनली काम करते हैं, एसिटाइल कोलिन, नॉर एड्रीनलिन और एड्रीनलिन। अब नॉर एड्रीनलिन और एड्रीनलिन के लिए जो वर्ड क्या यूज होता है, epinephrine and norepinephrine. PNS के अंदर बात करें तो एक ही न्यूरोट्रांसमीटर काम करता है और वो आपका कौन सा होता है, एसिटाइल कोलिन। प्री गैंग्लियोनिक फाइबर हो या फिर पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर हो, दोनों के ऊपर जो कौन काम करता है पीएनएस के अंदर, एसिटाइल कोलिन। अब ये प्री गैंग्लियोनिक क्या है, तो इनको पढ़ने के लिए जो है वो ऑलरेडी चैनल के ऊपर एक क्लास आ रखी है अपनी ऑटोनॉमिक nervous system के क्लास नंबर इलेवन, तो उसको थोड़ा सा रेफर करिएगा तो आपको जो है ऑटोनॉमिक nervous system के बारे में पूरी की पूरी जानकारी वहाँ पे ब्रीफली मिल जाएगी। तो देखिएगा एसिटाइल कोलिन भी जो आपका एक क्या है, न्यूरोट्रांसमीटर है, एपिनेफ्रिन भी न्यूरोट्रांसमीटर है, नॉर एपिनेफ्रिन भी है, गाबा आता है एक, सुना होगा आपने गाबा, ठीक है, डोपामिन, गाबा हो गया, डोपामिन हो गया। तो ये सारे के सारे आपके क्या होता है, न्यूरोट्रांसमीटर। साइकेट्रिक के अंदर बहुत ही अच्छे से आपने न्यूरोट्रांसमीटर के बारे में पढ़ा होगा। अब न्यूरोट्रांसमीटर ही जो है वो आपकी मानसिक स्थिति को जो है वो मेंटेन करके चलते हैं। तो ये तीन इसके अंदर जो आपके क्या हो गए हैं, न्यूरोट्रांसमीटर हो गए। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, कॉर्टिसोन। कॉर्टिसोन क्या है, तो एक एड्रिनल का हार्मोन है। नेक्स्ट वन बढ़ते हैं आगे की तरफ, neuron that release acetylcholine, कि वो कौन से न्यूरॉन है जो कि एसिटाइल कोलिन को जो है वो रिलीज करते हैं। तो एसिटाइल कोलिन को रिलीज करने वाले न्यूरॉन को अपन बोलते हैं एड्रीनर्जिक। कौन सा करते हैं, एड्रीनर्जिक। और बात करें अपन कोलिनर्जिक, तो एपिनेफ्रिन और नॉर सॉरी कोलिनर्जिक। सही आंसर जो इसका क्या है, एसिटाइल कोलिन को जो वो करने वाले कौन से होते हैं, कोलिनर्जिक। एसिटाइल कोलिन आपका कौन करता है, कोलिनर्जिक करता है। और एड्रीनर्जिक और जो होता है वो आपका किसका करता है, एपिनेफ्रिन एंड नॉर एपिनेफ्रिन, या फिर एड्रीनलिन या फिर नॉर एड्रीनलिन। तो ये दोनों जो है एड्रीनर्जिक होते हैं और ये जो होता है आपका क्या होता है, कोलिनर्जिक, ठीक है। तो एसिटाइल कोलिन को कौन रिलीज करता है, तो कोलिनर्जिक साइड से जो है एसिटाइल कोलिन जो है वो रिलीज होता है।
नेक्स्ट हम बात करें meninges are the covering of, कि मेनिंजीज जो क्या है, तो जनरली अपन बॉडी के अंदर जो है वो कवरिंग बोलते हैं, लेकिन मेनिंजीज के जो वर्ड है वो यूज होता है covering of the brain. Brain की जो कवरिंग होती है उनको अपन जो क्या बोलते हैं, मेनिंजीज। बात करें कि यह मान लीजिए कि ये आपका ब्रेन है, तो ब्रेन जो है वो तीन लेयर से जो कवर्ड होता है। टोटल जो है लोअर लेयर कितनी होती है आपकी, तीन। ब्रेन को जो कवर करने वाली लेयर होती है वो आपकी कितनी होती है, तीन। बाहर जो होता है यहाँ क्या होता है, स्कल, पेरियोस्टियम वगैरह जो है वो लेयर होती है, स्कल होती है वो सबसे बाहर। बात करें कि अपन आउटर से इनर की तरफ जाएं तो आउटर के अंदर जो पहली लेयर आती है आपकी dura mater, first one is the dura mater, second one is the arachnoid mater, second one जो है अरेक्नॉइड मैटर है, अंदर की तरफ थर्ड वन जो है वो आपकी क्या है, pia mater, third one is the pia mater. तो तीन ये जो है वो ब्रेन की क्या होती है आपकी लेयर होती है। सबसे बाहर की तरफ जो है क्या आपकी ड्यूरा मैटर, फिर जो है आपकी क्या है अरेक्नॉइड मैटर, और सबसे अंदर की तरफ जो आपकी क्या होती है पाया मैटर। अब ड्यूरा मैटर के नीचे की तरफ जो स्पेस होता है इसको अपन बोलते हैं सब ड्यूरल स्पेस। क्या बोलते हैं, सब ड्यूरल स्पेस। ऊपर की तरफ जो स्पेस होता है इसको अपन बोलते हैं एपिड्यूरल स्पेस। ऊपर का होगा तो इसके ऊपर जो है वो क्या होता है आपका स्कल होता है। तो सबसे बाहर स्कल, यानी कि स्कल और ड्यूरा मैटर के बीच में जो है वो स्पेस होगा उसको अपन बोलेंगे एपिड्यूरल स्पेस। फिर उसके नीचे की तरफ जो है वो होगा आपका, उसको अपन बोलेंगे यानी कि ड्यूरल लेयर के नीचे की तरफ सब ड्यूरल स्पेस। फिर जो आता है आपका arachnoid mater second one, arachnoid mater के नीचे की तरफ जो होता है वो आपका होता है सब अरेक्नॉइड स्पेस। फिर अंदर जो आ जाती है आपकी पाया मैटर। अब बात करें अरेक्नॉइड स्पेस कहाँ होता है, तो arachnoid space is the between the pia mater and arachnoid mater, दोनों के बीच में जो होता है वो आपका क्या होता है, सब अरेक्नॉइड स्पेस। तो बात करें कि मेनिंजीज क्या है, तो covering of the brain and spinal cord. अब यहाँ पे भी जो दोनों वर्ड आपको याद रखना है कि ब्रेन को भी याद रखना है और एज वेल एज जो है आपको क्या याद रखना है, स्पाइनल कॉर्ड को याद रखिएगा। खाली ये मत सोच लीजिए खाली खोपड़े खोपड़े के अंदर जो मेनिंजीज है स्पाइनल कॉर्ड में नहीं है। जिस प्रकार से मेनिंजीज आपकी ब्रेन के अंदर कवरिंग कर रही है उसी प्रकार से जो स्पाइनल कॉर्ड को भी पूरी की पूरी जो कवर अप इसी के द्वारा जो है वो किया जाता है। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं आगे की तरफ, the correct order of meninges inner to outer, के अंदर से बाहर की तरफ की अगर अपन बात करें तो कौन कौन सी थी, तो अभी अपन ने डिस्कस किया था कि अंदर ब्रेन था, ब्रेन के बाद में पाया मैटर, पाया मैटर के बाद में अरेक्नॉइड मैटर, और अरेक्नॉइड मैटर के बाद में जो लास्ट वन जो आपकी क्या थी ड्यूरा मैटर। तो जो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा बी, कि pia mater, arachnoid mater and dura mater. बात करेंगे क्वेश्चन आ जाता अगर यहाँ पे कि आपका आउटर टू इनर, क्वेश्चन क्या आ जाता आउटर टू इनर, तो आउटर होती है ड्यूरा मैटर, फिर होती है आपकी अरेक्नॉइड मैटर, और लास्ट वन जो क्या होती है आपकी पाया मैटर। तो ये तो होगी आपकी कौन सी आउटर टू इनर, लेकिन पूछा क्या आपको इनर टू आउटर, तो इनर टू आउटर क्या होता है पाया मैटर, अरेक्नॉइड मैटर, और लास्ट वन जो है वो आपकी क्या होती है ड्यूरा मैटर। तो इस प्रकार से जो आपका चलता है मेनिंजीज का। नेक्स्ट वन बात कर रहे हैं अपन नेक्स्ट वन आता है आपका कि CSF is produced in, CSF is produced in, कि सीएसएफ जो है वो कैसे प्रोड्यूस होता है। तो सीएसएफ को प्रोड्यूस करने की एक स्ट्रक्चर होती है और स्ट्रक्चर का जो है नाम क्या होता है आपका, स्ट्रक्चर का जो है नाम क्या है आपका, कोरोइड प्लेक्सस। कोरोइड प्लेक्सस के अंदर जो है वो सीएसएफ का फॉर्मेशन होता है। तो किस प्रकार से सीएसएफ का फॉर्मेशन होता है, तो देखिएगा इस प्रकार से जो आपके दो वेंट्रिकल पाए जाते हैं उनको अपन बोलते हैं लेटरल वेंट्रिकल। लेटरल वेंट्रिकल आगे जाकर के जो थर्ड वेंट्रिकल में कन्वर्ट होता है और थर्ड वेंट्रिकल आगे जाकर के फोर्थ वेंट्रिकल में। यहाँ पे एक सेप्टम पाया जाता है जिसको बोलते हैं सेप्टम पेलिसुडम। ये दोनों जो आपके हैं लेटरल वेंट्रिकल, लेटरल वेंट्रिकल जो है वो इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन के अंदर कंटिन्यू होते हैं और इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन या फिर फोरामेन ऑफ मोनेरो जो होती है वो लेटरल वेंट्रिकल को कनेक्ट करती है किसके साथ में, थर्ड वेंट्रिकल के साथ में। अब थर्ड वेंट्रिकल जो है वो एक्विडक्ट ऑफ सिल्विस के थ्रू जो है वो कनेक्ट हो जाता है किससे, फोर्थ में। फोर्थ के अंदर जो है वो तीन स्ट्रक्चर पाई जाती है, दो पाई जाती है आपकी फोरामेन ऑफ लुस्का और एक पाई जाती है फोरामेन ऑफ मैगेंडी। नीचे की तरफ जो होती है आपकी होती है सेंट्रल कैनाल, ये जो होती है आपकी सेंट्रल कैनाल। अभी अपन ने बात की थी कि वहाँ पे जो है वो एक सपोर्टिव सेल ग्लियल सेल के अंदर एक पड़ी थी अपन ने एपेंडाइमल सेल। अब एपेंडाइमल सेल जो होती है वो क्या करती है कि यहाँ पे जो है वो बेसमेंट मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन करती है किन के अंदर, लेटरल वेंट्रिकल्स के अंदर। तो ये जो लेटरल वेंट्रिकल के अंदर बेसमेंट फॉर्मेशन होता है मेम्ब्रेन का, इनको अपन जो बोलते हैं कोरोइड प्लेक्सस। ये जो आपके क्या कहलाता है, कोरोइड प्लेक्सस। और ये कोरोइड प्लेक्सस ही है जो कि आपके बॉडी के अंदर सीएसएफ यानी कि सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड के फॉर्मेशन के लिए जो है वो जिम्मेदार होते हैं। बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, खूब बार जो है वो आ चुका है कि सीएसएफ का फॉर्मेशन कहाँ होता है, तो कोरोइड प्लेक्सस के अंदर। कोरोइड प्लेक्सस को कौन बनाता है, तो एपेंडाइमल सेल। एपेंडाइमल सेल क्या है, तो supporting cell of the nervous system. Next one आया लिखा हुआ है इसके अंदर अरेक्नॉइड विलाई। अब जो यहाँ पे प्रोडक्शन की जगह जो क्या लिखा हुआ था, एब्जॉर्प्शन, कि सीएसएफ का एब्जॉर्प्शन कहाँ होता है, तो सब अरेक्नॉइड विलाई, सब अरेक्नॉइड स्पेस के अंदर जो स्पेशल चीज पाई जाती है सब अरेक्नॉइड विलाई, और ये सब अरेक्नॉइड विलाई जो होता है वो सीएसएफ को वापस क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। मेडुला ऑब्लोंगेटा एंड ऑप्टिक डिस्क का यहाँ पे कोई भी काम नहीं है, बिन बुलाए मेहमान है। बात करें next one question, the brain region which is responsible for coordination, which is responsible for coordination, और कोऑर्डिनेशन भी कैसा, वॉलेंट्री मसल का। वॉलेंट्री मसल का क्या करना है, कोऑर्डिनेशन करना है, मूवमेंट करवानी है और पोस्चर एंड बैलेंस, कि आपकी बॉडी को एकदम बैलेंस में रखना है। तो बैलेंस के लिए जो एक वर्ड याद में रखना आपको, सेरेबेलम। बैलेंस के लिए एक वर्ड क्या याद में रखना है, सेरेबेलम। बेलम में देखिएगा बैलेंस की थोड़ी सी ट्यूनिंग आ रही है, बेलम बैलेंस, बेलम बैलेंस, बेलम बैलेंस, ठीक है। तो बैलेंस जो है वो बैलेंस बना के रखती है, ठीक है। तो सेरेबेलम को आपको याद रखना है कि आपकी बॉडी का जो है वो पोस्चर है, आपकी बॉडी का जो है वो बैलेंस है, इक्विलिब्रियम, एक वर्ड और आता है इक्विलिब्रियम। तो ये सारा का सारा काम जो किसके द्वारा किया जाता है, सेरेबेलम के द्वारा। बात करें सेरेबेलम क्या होता है तो second largest part of the brain, कि ब्रेन के अंदर जो दूसरा सबसे बड़ा पार्ट जो होता है वो आपका क्या कहलाता है, सेरेबेलम कहलाता है। नेक्स्ट हम बात करें तो सेरेब्रल कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स, ठीक है, सेरेब्रल, ये जो क्या है सेरेब्रल, सेरेब्रल जो होता है सेरेब्रम अपनी ब्रेन के अंदर सबसे बड़ा पार्ट होता है, यानी कि लगभग बात करें तो 70% जो अकेला अकेला ही ऑक्यूपाई करके रखता है पूरे के पूरे ब्रेन को, बाकी जो बचा हुआ है 30% में 70% अकेला कौन है, सेरेब्रम में। कोई पूछे कि सबसे बड़ा पार्ट कौन सा है ब्रेन का तो सेरेब्रम, सेकंड कौन सा है तो सेरेबेलम। ब्रह्म बड़ा है, ब्रह्म, ब्रह्म जो वर्ड बना है ब्रह्मा से, ब्रह्म वर्ड जो किससे बना है, ब्रह्मा से, ब्रह्मा जो सबसे बड़े भगवान है, ठीक है, तो ब्रह्म से ही ब्रह्मा, इसीलिए इसका नाम सेरेब्रम है, ठीक है। Spinal cord and medulla oblongata जो दोनों अलग अलग चीज़ें, स्पाइनल कॉर्ड जो आपके सेंट्रल nervous system का पार्ट है और मेडुला ऑब्लोंगेटा जो आपके हिंड ब्रेन का पार्ट है, और हिंड ब्रेन के अंदर जो ये कहाँ पे आता है आपका माइनसिपिलॉन, हिंड ब्रेन के अंदर माइनसिपिलॉन का पार्ट होता है आपका मेडुला ऑब्लोंगेटा। नेक्स्ट वन बात करें, one of the function of cerebellum is to, फिर से जो किसका फंक्शन आ गया सेरेबेलम, अब बेलम आ गया तो बैलेंस खोजो, खोजिए जल्दी से, कहाँ आ गया बैलेंस आपका, बी में, क्या आ गया आपका बी के अंदर बैलेंस, तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा बैलेंस, कि ये जो कोऑर्डिनेशन करवाता है मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन, किस प्रकार की मसल्स, वॉलंटरी मसल्स का, कौन सी मसल, वॉलंटरी मसल का जो है वो coordination, movement, posture, balance, equilibrium, सारा का सारा जो काम है वो किसके द्वारा किया जाता है, सेरेबेलम के द्वारा। नेक्स्ट वन बात करते हैं अपन loss of muscle coordination result. अब देखिएगा मसल कोऑर्डिनेशन का लॉस हो रहा है, बैलेंस नहीं बन पा रहा है, पोस्चर सही से मेंटेन नहीं हो पा रहा है, तो किसकी इंजरी की वजह से, तो आ जाएगा कि किसकी इंजरी हो जाएगी आपकी, सेरेबेलम की। सिंपल सी बात है, कोऑर्डिनेशन नहीं हो पा रहा है, ठीक है। अब मेरे को दोनों हाथ उठाना है, एक हाथ तो नीचे रह रहा है और एक हाथ उठ रहा है, इस प्रकार से हो रहा है, तो क्या हो रहा है, बैलेंस नहीं बन रहा है, बैलेंस नहीं बन रहा है, इसका मतलब कि इंजरी किसके अंदर है, सेरेबेलम में। बस बैलेंस को याद रख लीजिएगा, सेरेबेलम के क्वेश्चन आपके कभी भी गलत नहीं होंगे। नेक्स्ट हम बात करें कि function of the cerebellum is all except. अब देखिएगा वर्ड आता है एग्जाम के अंदर लिखा हुआ एक्सेप्ट, तो एग्जाम के अंदर कई बार तो क्या होता है कि अपन जल्दी जल्दी के अंदर जो है वो एक्सेप्ट वर्ड को पढ़ते नहीं है। एक्सेप्ट का मतलब होता है के अलावा, के अलावा, यानी कि यहाँ पे जो चीज़ें जो क्या हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी। उल्टी का मतलब वॉमिटिंग नहीं है, चीज़ें उल्टी, यानी कि कौन सा नहीं है, क्या पूछेंगे इसके अंदर, कौन सा नहीं है। Function of cerebellum is all except, यानी कि कौन कौन से फंक्शन सेरेब्रम के हैं और उसके अलावा कौन सा वो आपको क्या करना है, बताना है। तो maintain muscle tone, muscle tone को जो बनाए रखेगा, मसल टोन बनी रहेगी तभी तो पोस्चर बैलेंस आपका मेंटेन रहेगा। नेक्स्ट वन आ गया वर्ड देखिएगा, अभी अपने बात की थी इक्विलिब्रियम हो गया, मेंटेनेंस ऑफ the posture, तो तीन चीज़ें तो आपकी होती है। हियरिंग, हियरिंग का काम इसका नहीं है, हियरिंग के लिए जो आपका क्या होता है ऑडिटरी एरिया होता है टेम्पोरल लोब के अंदर, और वो जो है वो किसका काम करता है, हियरिंग का। तो हियरिंग जो है वो आपके इसके अंदर जो है वो सॉर्ट आउट हो जाएगा। Respiratory centre is situated in which part, कि रेस्पिरेटरी सेंटर कहाँ होता है, तो आधे से ज़्यादा इसके अंदर मेडुला और पॉन्स के अंदर जो है वो कंफ्यूज होता है। तो आज जो है वो इसको जो है वो अलग से लिख लीजिएगा, गारंटेड अलग से, कि respiratory centre is the medulla oblongata. Respiratory centre कौन है आपका, मेडुला। मेडुला नहीं है तो सांस नहीं आएगी। रेस्पिरेटरी सेंटर आपका कौन रहेगा हमेशा, मेडुला ऑब्लोंगेटा, ठीक है। पॉन्स का काम जो है वो होता है, हालांकि इसके अंदर पॉन्स के अंदर भी जो दो सेंटर पाए जाते हैं, Apneustic centre and pneumotaxic centre, जो कि आपकी रेस्पिरेशन की रेट एंड डेप्थ को जो है वो थोड़ा सा कंट्रोल करते हैं। लेकिन अगर बात करेंगे कि मेन जो है वो कंट्रोलर कौन है आपका, तो मेन कंट्रोलर कौन होता है, मेडुला। अब जो आप कहोगे कि वो भी कंट्रोल करा, तो आप देखते हो कि कोई गाड़ी चलाता तो एक तो स्टीयरिंग संभालता है, एक पास में बैठा बैठा ऐसे अरे अरे रोक दे रोक दे रोक दे, साइड ले साइड ले, पीछे गाड़ी आ रही है, इस प्रकार से जो आवाज़ें करता है पास वाला, तो कहीं ना कहीं वो भी थोड़ी बहुत हेल्प कर रहा है। कई बार जो उसकी हेल्प भी काम हो जाती है, ठीक है, कि जल्दी जल्दी अरे रुक जा रुक जा, इधर मतलब पीछे गाड़ी है, ठीक है, तो बोलते हैं ना वो कंडक्टर का काम जो है वो आपका कौन करता है, पॉन्स करता है। लेकिन याद रखिएगा रेस्पिरेटरी सेंटर से रिलेटेड क्वेश्चन आता है कि कौन सा जो रेस्पिरेटरी सेंटर होता है, तो एग्जैक्ट जो सही आंसर आपका क्या होगा, medulla oblongata is the respiratory centre. Next one अपन बात करते हैं all of the following statement are true about the function of the brain, कि ब्रेन के फंक्शन है उसके बारे में जो है वो ट्रू कौन सा है, अलावा एक्सेप्ट वर्ड यहाँ पे भी आ गया, मतलब कि कौन सा गलत है उसको आपको क्या करना है, इसके अंदर खोजना है। एक्सेप्ट का मतलब है उल्टा, जो क्वेश्चन में लिखा है उसका क्या कर देना आपको, उल्टा जो है वो खोजना है। तो cerebrum and forebrain control the mental behaviour and thought, कि सेरेब्रम जो है वो सेरेब्रम और forebrain control the mental behaviour and thought. Next one is the brain stem और mid brain control respiration and cardiovascular system. Cerebellum और hind brain regulate muscle tone and posture. Cerebrum और forebrain helps in interpretation of the sensory impulse. देखिएगा सारी की सारी जो चीज़ें वो सही है, लेकिन जो देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ क्या आएगा, रेस्पिरेशन वर्ड जो आपका क्या है, रेस्पिरेशन। अब अभी अपन ने जो बात की कि रेस्पिरेशन को जो कौन कंट्रोल करता है, तो रेस्पिरेशन को कंट्रोल करने वाली स्ट्रक्चर जो है कौन होती है, मेडुला ऑब्लोंगेटा। तो मिड ब्रेन जो कभी भी जो है वो मेडुला ऑब्लोंगेटा को जो है वो कंट्रोल नहीं करता है। अब देखिएगा थोड़ा सा आपको घुमाने के लिए एक वर्ड दे दिया गया ब्रेन स्टेम। अगर अपन जो है वो क्लासिफिकेशन की बात करेंगे तो nervous system को दो प्रकार से अपन क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं, forebrain, mid brain and hind brain. दूसरा जो एक पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं cerebrum, cerebellum and brain stem. वहाँ पे जो वो ब्रेन स्टेम के अंदर जो आ जाता है आपका mid brain, pons and medulla, तीनों चीज़ें आ जाती है। तो खाली अगर ब्रेन स्टेम लिख रखा होता तो ये भी सही हो जाता, लेकिन इसमें साथ में मिड ब्रेन लिख लिया, लेकिन मिड ब्रेन जो कभी भी जो है वो रेस्पिरेशन का काम नहीं करता है। मिड ब्रेन का जो एक ही काम होता है अपना एसिटाइल कोलिन से रिलेटेड, तो वही जो है वो इसका काम है। सॉरी एसिटाइल कोलिन क्या डोपामिन से रिलेटेड जो है वो काम होता है। इसके अंदर जो है वो एक सस्टेनिया सबस्टेनिया निग्रा करके जो एक सेंटर पाया जाता है और वो जो कि डोपामिन के फॉर्मेशन का काम करता है। तो सही आंसर जो आपका क्या हो जाएगा इसके अंदर, बी। बात करते हैं next one, which part of the brain control and integrate activities of autonomic nervous system, कि ऑटोनॉमिक nervous system को कौन जो है वो हेल्प करता है। तो ऑटोनॉमिक nervous system को हेल्प करने की जो स्ट्रक्चर होती है वो होती है आपकी hypothalamus. Coordination of the ANS, hypothalamus के जब भी अपन काम पढ़ते हैं तो बात करें हाइपोथैलेमस के काम क्या क्या है, तो फर्स्ट वन जो हाइपोथैलेमस का काम होता है कि ये जो है वो पिट्यूटरी ग्लैंड को जो है वो क्या करता है, ऑर्गेनाइज करता है या फिर उसको जो है कंट्रोलिंग करता है। तो master of the master gland भी हाइपोथैलेमस को इसीलिए अपन बोलते हैं। अब ये क्या करता है कि रिलीजिंग हार्मोन छोड़ता है। हाइपोथैलेमस क्या करता है हमेशा रिलीजिंग हार्मोन जो वो निकालता है और ये रिलीजिंग हार्मोन जो जाकर के काम करते हैं पिट्यूटरी पे, और फिर पिट्यूटरी उस हिसाब से जो क्या करती है, काम करती है। अब पिट्यूटरी काम करती है लेकिन वहीं से जो हाइपोथैलेमस से क्या करेगा, कभी रिलीजिंग हार्मोन कभी इनहिबिटरी हार्मोन। तो ये जो काम है दोनों को दोनों कौन करता है, हाइपोथैलेमस। तो एक तो ये क्या करता है कि पिट्यूटरी ग्लैंड को कंट्रोल करता है। सेकंड वन ये क्या करता है कि पोस्टीरियर पिट्यूटरी, ये जो अभी अपने डिस्कस किया ये हो गया आपका एंटीरियर पिट्यूटरी का। नेक्स्ट वन बात करेंगे अपन पोस्टीरियर पिट्यूटरी की। तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी के लिए जो हार्मोन फॉर्मेशन का काम है, दो फॉर्मेशन होते हैं हार्मोन पोस्टीरियर पिट्यूटरी के अंदर, एक होता है आपका एडीएच और सेकंड वन होता है oxytocin. ADH and oxytocin. ADH के लिए वर्ड यूज होता है वैसोप्रेसिन। तो इन दोनों का फॉर्मेशन अगर कोई क्वेश्चन पूछे आपको कि कहाँ पे होता है, तो एडीएच एंड ऑक्सीटोसिन दोनों का फॉर्मेशन जो आपका कौन करता है, हाइपोथैलेमस। ये आते हैं और आकर के पोस्टीरियर पिट्यूटरी में ओनली स्टोर होते हैं, रिलीज हमेशा पोस्टीरियर पिट्यूटरी से ही होते हैं, लेकिन इनका फॉर्मेशन कौन करता है, हाइपोथैलेमस। तो फॉर्मेशन का काम तो हो गया हाइपोथैलेमस का। पोस्टीरियर पिट्यूटरी क्या करेगी, तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी दो काम करेगी, एक तो जो है इनको क्या करेगी, स्टोर करेगी, सेकंड वन इनको जब जरूरत होगी तब क्या करेगी, रिलीज करेगी। तो ये दो काम जो आपके किसके हो गए, पोस्टीरियर पिट्यूटरी के। याद रखिएगा कि ऑटोनोमिक nervous system का जो पूरा का पूरा जो कंट्रोल जो आपका किसके पास होता है, हाइपोथैलेमस के पास में। इसको कोऑर्डिनेट करने का जो काम है वो कौन करेगा आपका, हाइपोथैलेमस। नेक्स्ट हम बात करते हैं eating behaviour is regulated by, eating behaviour is regulated by. तो देखिएगा दो काम तो अपन ने जो डिस्कस कर लिए थे। थर्ड वन बात करें तो hunger and thirst, hunger and thirst, भूख और प्यास, हंगर थ्रस्ट सेक्स, तीनों चीज़ों को जो है वो कौन कंट्रोल करता है आपका, हाइपोथैलेमस। नेक्स्ट हम बात करें और क्या कंट्रोल करता है, तो body temperature, regulation of the ANS, autonomic nervous system का रेगुलेशन से रिलेटेड काम। तो ये सारे के सारे जो है वो काम कौन करता है आपका, हाइपोथैलेमस जो है वो करता है। तो ईटिंग बिहेवियर रेगुलेटेड और कंट्रोल्ड बाय, तो ईटिंग बिहेवियर को भी जो बिहेवियर को भी जो कंट्रोल करने वाली स्ट्रक्चर है वो क्या उनसे होगी आपकी, हाइपोथैलेमस। तो ये जो आपका जो है वो कुछ एक क्वेश्चन थे, तो टोटल अपने 25 क्वेश्चन किए और पी आर यादव के अंदर जो नंबर क्वेश्चन नंबर 33 तक जो आपका क्लियर हो गया है। तो उम्मीद है कि थोड़ा सा अपने स्पीड से चले और स्पीड ही आपको जो है वो ज़रूरी है, कम से कम टाइम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको जो है वो निकालनी है। तो उम्मीद है कि यहाँ तक जो आपने पढ़ा होगा तो बहुत ही सारी चीज़ें जो आपकी क्लियर होगी। और 25 क्वेश्चन के अंदर अपन ने जो कोशिश की है कि 100 से ज़्यादा क्वेश्चन को जो है वो और अपन जो है वो सही कर ले। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वन मिलेंगे अपन नेक्स्ट वन क्लास में, और ये स्पीड अप ट्रेंड जो है वो इसी प्रकार से जो है वो चलती रहेगी। सुपर फास्ट क्लास में आपसे जो है वो फिर जो है वो ऑफलाइन जो है मुलाकात होती रहेगी। बाकी रात को 9 बजे जो है वो nervous system का ऑनलाइन क्लास ब्रीफली जो है वो वहाँ पे अपन जो है वो पढ़ रहे हैं उसके बारे में। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। क्लास को सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो इसका फ़ायदा उठा पाएँ। बहुत बहुत धन्यवाद।